हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Gardeji Information में। दोस्तों आज हम फुल डिटेल रिव्यू करने वाले हैं Mahindra Bolero pickup CBC 1.3 T B S six pickup के बारे में। इसके बारे में हम संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, कीमत, mileage, loading capacity, finance detail और इसको खरीदने के लिए आपको कितना डाउन पेमेंट देना होगा। तो आप भी वीडियो में एंड तक बने रहें। दोस्तों ये है Mahindra Bolero pickup CBC chassis with cabin, जिसको अगर आप फ्रंट से देखते हैं तो आपको सेम महिंद्रा बोलेरो एसयू जैसी दिखाई देती है। फ्रंट जो लुक है सेम बोलेरो जैसा है। आगे बड़े शानदार हेडलैम्प दिए गए, हेलोजन हेडलैम्प दिए गए हैं। जो फ्रंट ग्रिल है बम्पर वो भी शानदार है, बॉडी कलर इसमें बम्पर दिया गया है सेम महिंद्रा बोलेरो एसयू जैसा। यहाँ पे जो है एफएम एंटीना दिया गया है जो कि एक एक्सेसरीज का पार्ट है। और यहाँ पे जो है साइड कर्टन दिए गए हैं वायु पास करने के लिए। ये देखिए सेम जो लुक है आगे से आप देखेंगे तो सेम महिंद्रा बोलेरो एसयू जैसा है। शानदार जो है इसकी जो है बम्पर ग्रिल इसमें दी गई है। चलिए देखते हैं पहले इसका अंदर से कैबिन, इसका जो है इंटीरियर कैसा है। तो इंटीरियर आप देख सकते हैं डुअल टन इंटीरियर इसमें दिया गया है। येलो क्रीम और ब्लैक का शानदार कॉम्बिनेशन दिया गया है। यहाँ पे ड्राइवर सीट के जस्ट नीचे हैंड ब्रेक दिया गया है जो सेफ्टी के लिहाज से काफ़ी अच्छा यहाँ पे दिया गया है। अंदर से जो इंटीरियर है सेम महिंद्रा बोलेरो जैसा दिखाई देता है, काफ़ी शानदार इसमें इंटीरियर दिया गया है, डुअल टन इंटीरियर। ये देखिए इसमें लेदर के सीट कवर हैं जो एक्सेसरीज का पार्ट है, लगाए गए हैं, फिट किए गए हैं। और स्ट्रिंग है जो काफ़ी अच्छी इसमें डिज़ाइन की गई स्ट्रिंग है। और ड्राइवर सीट को आप आगे और पीछे स्लाइड कर सकते हैं, अपने हिसाब से आराम से इसमें एडजस्ट कर सकते हैं और ड्राइव कर सकते हैं। महिंद्रा का इसमें म्यूजिक सिस्टम दिया गया है जो कि एक्सेसरीज के रूप में लगता है, इसमें कंपनी फिटेड नहीं आता। यहाँ पे जो है थोड़ा स्पेस दिया गया है, यहाँ पे स्पेस दिया गया है। और इसमें आप देख सकते हैं एक्सेसरीज के रूप में आपको दो तीन चीज़ें एक्स्ट्रा मिलती हैं, जैसे body spray, dashboard spray polish मिलती है, रेडियम टेप मिलती है जो आप जब इसका बॉडी कार्गो बॉडी बना लेंगे तो चारों ओर चिपका सकते हैं। और पार्किंग सेंसर इसके साथ में मिलते हैं जो फिट आते हैं, लेकिन इसकी जो बॉडी बनी हुई नहीं है तो उसको आप बाद में लगा सकते हैं, जो आपको साथ में मिलेंगे। और यहाँ पे जो है फ्यूज़ और म्यूजिक सिस्टम का रिमोट कंट्रोल ये भी आपको साथ में ही मिलेगा। फाइव स्पीड मैनुअल गियर इसमें आपको देखने को मिलेंगे। और इसमें जो है फुटमेट जो एक्सेसरीज के रूप में मिली है। और पीछे जो है स्पीकर रखा हुआ है जो कि आपको म्यूजिक सिस्टम के साथ मिलता है। अच्छा खासा साउंड है जो कि आपको बाद में सुनवाएंगे। फुटमेट है जो पूरी तरह से फिट की गई है ताकि जो पैरों के साथ मिट्टी आती है वो अंदर ना जाए। ये देख सकते हैं ड्राइवर आराम से बैठकर इसको ड्राइव कर सकता है। केबिन में अच्छा स्पेस है। यहाँ पे 12 वोल्ट का चार्जर सॉकेट दिया गया है अपना, अगर आपको मोबाइल चार्ज करना है तो आप आराम से यहाँ पे कर सकते हैं। ये हज़ार्ड लैंप के लिए स्विच दिया गया है।
चलिए अब देखते हैं इसका जो है स्पीडोमीटर कैसा दिखाई देता है। अब ये देख सकते हैं इसमें 140 की स्पीड दी गई है। साइड में एक छोटा मीटर दिया गया है जिसमें आपको फ्यूल कितना है, हॉट एंड कूलेंट की वो सारी जानकारी मिलती है। इसमें 140 की स्पीड है, लेकिन आप इसको 80 तक ही दौड़ा सकते हैं। 80 की स्पीड जो है इसमें मैक्सिमम आती है। टर्बो चार्ज इंजन इसमें आपको देखने को मिलेगा 2523 सीसी का। ये डोर ओपनर है और ये जो है ग्लास को आप खोल सकते हैं और बंद कर सकते हैं। सनवाइजर है, इनमें कोई वेनिटी मिरर दिया नहीं गया है। और यहाँ पे कैबिन लैंप दिया गया है रोशनी के लिए और पीछे जो है ग्लास दिया गया है, स्लाइडिंग नहीं है। और यहाँ पे दोनों साइड में आपको एयर कर्टन देखने को मिलेंगे। अंदर की जो गैस है, वायु है, इसको पास आप करा सकते हैं ताकि किसी प्रकार की कोई गैस ना बने, इसे हवा पास हो जाएगी। और आपको इसको अपने मोबाइल से ब्लूटूथ से भी म्यूज़िक सिस्टम को आप कनेक्ट कर सकते हैं और अपना म्यूज़िक सिस्टम का आनंद ले सकते हैं। यूएसबी ऑक्स का भी इसमें ऑप्शन है, अपने आप मोबाइल से भी कनेक्ट कर सकते हैं और आप सुन सकते हैं। अच्छा खासा इसमें जो है साउंड आपको देखने को मिलेगा। बाहर से कोई एक्स्ट्रा आपको वूफर वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है। और इसमें जो ड्राइवर है आराम से खुलकर ड्राइव कर सकता है। जो क्लच ब्रेक है काफ़ी शानदार इसमें दिए गए हैं। अच्छा इसमें कैबिन स्पेस है। इसके इंजन का आपको साउंड सुनाते हैं कैसा है, तो बिल्कुल स्मूथ साउंड है, सेम बोलेरो जैसा साउंड है। पहले की तरह जो ज़्यादा आवाज़ करने वाले अब इंजन नहीं आते, बी एस सिक्स इंजन है। और पीछे से अगर हम चेसिस देखें तो आप देख सकते हैं इसमें चेसिस जो है साथ आता है, काफ़ी मजबूत इसमें चेसिस दिया गया है, पत्ते दिए गए हैं टाइप की उबड़ खाबड़ रस्तों में और ज़्यादा भार आप उठा सकते हैं। यहाँ पे फुट स्टेप दिया गया है, तो आप ये देख सकते हैं काफ़ी शानदार इसका चेसिस दिया गया है। और ये जो पिकअप है साइड कबानी है, जो इसके पत्ते आते हैं वो साइड में आते हैं, जिससे आप ज़्यादा माल लोड कर सकते हैं। इस चेसिस के जस्ट नीचे जो आती है वो सेंटर कबानी होती है। ये देखिए ये साइड कबानी है, इससे थोड़े साइड में आते हैं, वो इसके नीचे आते हैं। और इसमें आपको सत्तावन लीटर का फ्यूल टैंक दिया गया है। और ये देख सकते हैं यहाँ पे स्टेपनी दी गई है जो कि कंपनी से फिटेड है। और यहाँ पे टेल लैंप दिए गए हैं और इसका आप चेसिस देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मजबूत दिया गया है। साइड का बानी ये पिकअप है, इसमें आप जो फूस वगैरह की झाल वगैरह है वो लगवा सकते हैं, कितना भी माल आप लोड कर सकते हैं। टायर साइज़ की अगर हम बात करें तो इसमें आपको 15 इंच के टायर देखने को मिलेंगे। तो आप देख सकते हैं चेसिस वगैरह है जो काफ़ी मजबूत है और इसमें लीफ स्प्रिंग दिए गए हैं, आगे और पीछे पत्ते हैं। यहाँ पे साइलेंसर दिया गया है और इसमें डेफ का सिस्टम है, लेकिन वो ऑटोमेटिक है, इसमें आपको बार बार भरवाने की ज़रूरत नहीं है। 1.3 टी ये देखिए फ्रंट में आपको फॉगलैम्प के लिए स्पेस मिलेगा और यहाँ पे जो है पत्ते दिए गए हैं आगे और पीछे दोनों साइड आपको पत्ते मिलेंगे। यहाँ पे जो स्ट्रिंग रोड दी गई है, हालांकि ये जो है सादी है, पावर स्टीयरिंग इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगी।
जो आगे और पीछे जो पत्ते हैं ये काफ़ी शानदार इसमें जो है दिए गए हैं। आठ से सात पत्ते इसमें आपको देखने को मिलेंगे। ये देखिए जो फ्रंट का जो लुक है सेम महिंद्रा बोलेरो जैसा दिखाई देता है। अब पीछे आप अपने हिसाब से कार्गो बॉडी बनवा सकते हैं। आपको किस काम में लेना है, फ्रूट सप्लाई या फिर फूस की झाल वगैरह में लेना है, तो वो उस हिसाब से आप अपना कार्गो बॉडी बनवा सकते हैं। ये देखिए काफ़ी शानदार है, स्मूथली चलती है और आपको इसको कैसे भी यूज़ कर सकते हैं। अब अगर हम इसके इंजन की बात करें तो इसमें आपको M two D I C R four cylinder two point five litre यानी पच्चीस सौ तेईस सीसी का इंजन मिलेगा, जो कि D I turbo charge engine है। छप्पन किलोवाट पावर के साथ दो सौ एन एम का टॉर्क जनरेट करता है। अगर हम इसके डायमेंशन की बात करें तो इसकी जो ओवरऑल लेंथ है पूरी गाड़ी की वो बावन सौ पंद्रह एम एम की है, यानी लगभग सत्रह फीट से ज़्यादा है। और चौड़ाई की अगर हम बात करें तो साढ़े पाँच इंच के करीब मिलेगी। इसके अगर हम कार्गो एरिया की बात करें तो इसमें आपको आठ फीट तीन इंच की लंबाई और साढ़े पाँच इंच की चौड़ाई और हाइट आप जो है डाले की जितना चाहें उतनी रख सकते हैं। और जो बाय डिफॉल्ट जो उसमें फ्लैट बेड में आती है वो दो फीट और एक इंच की आती है। और इसमें जो सस्पेंशन है आपको पत्तों के साथ ride leaf spring suspension, hydraulic durable acting telescoping shock absorber मिलेंगे। ब्रेक्स की बात करें तो फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक और रियर में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलेंगे। सेफ्टी के लिहाज से देखा जाए तो engine immobiliser system, rear parking sensor, जिससे आप अकेले ही गाड़ी को पार्क कर सकते हैं, पीछे किसी को पूछने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। बड़ा बोनेट देखने को मिलेगा। बम्पर टू बम्पर तीन साल और एक लाख किलोमीटर तक की फ्री वारंटी मिलेगी, जिससे आप तीन साल के लिए बिल्कुल बेफिक्र हो जाते हैं। एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर मिलेगा दस लाख रुपए तक का, लेकिन वो उदय कस्टमर के लिए है। उदय कस्टमर को बहुत सारे फायदे मिलते हैं बच्चों की शिक्षा के लिए, फ्री सर्विस, फ्री पार्ट्स, तो उसका मैं एक सेपरेट वीडियो बनाने वाला हूं, तो उसमें आपको पूरी डिटेल समझाऊंगा। बत्तीस सौ चौंसठ एम एम का इसमें बड़ा व्हील बेस देखने को मिलेगा। और अगर हम माइलेज की बात करें तो इसमें आपको जो कंपनी की तरफ से जो बताया गया है वो है चौदह पॉइंट तीन के एम पी एल, लेकिन ये जो है माल लोड करने के बाद और सड़क के अनुरूप लगभग ये तेरह से चौदह का ही माइलेज देता है। तो माइलेज भी ठीक ठाक है, लेकिन माल आप ज़्यादा लोड कर सकते हैं। तेरह सौ के जी इसमें पास है, लेकिन आप इसमें अगर तीन हज़ार के जी तक भी डालते हैं तो भी गाड़ी आराम से चलती है, ये माल उठा लेती है। चलिए अब देखते हैं इसकी प्राइस। इसकी जो है एक्स शोरूम प्राइस है आठ लाख बत्तीस हज़ार रुपये, इंश्योरेंस के लगेंगे इकतीस हज़ार रुपये, आर टी ओ के लगेंगे अट्ठानवे हज़ार दो सौ रुपये। ये जो है राजस्थान का आर टी ओ है। अगर आप अदर स्टेट से हैं तो वहाँ पे जो है रोड टैक्स में हर जगह थोड़ा बहुत डिफरेंट हो सकता है, तो पाँच छः हज़ार दो हज़ार एक्स्ट्रा या फिर कम लग सकते हैं, तो वो अपने हिसाब से आप देख सकते हैं। टीआरसी और फास्टैग के लगभग हज़ार रुपये लगते हैं, तो ये आपको देने होंगे। इसके अलावा जो एक्सेसरीज है वो अलग-अलग डीलर की अलग-अलग जो है फैसिलिटी होती है, कहीं पे फ्री होती है, कहीं पे चार्ज किया जाता है, कहीं पे जो छूट है उसकी एक्सेसरीज दी जाती है। तो इस एक्सेसरीज में भी आपको काफ़ी सारा सामान मिलता है, तो ये आप ले सकते हैं। जैसे कि जो एफएम रेडियो है, म्यूजिक सिस्टम है, फुटमेट वगैरह है, स्पीकर वगैरह, ये सब आपको जो देखने को मिलेंगे। तो ये सब जोड़ने के बाद इसकी ऑन रोड कीमत हो जाती है नौ लाख उनसत्तर हज़ार दो सौ रुपये।
चलिए अब देखते हैं इसके फाइनेंस डिटेल की इसको खरीदने के लिए आपको कितना डाउन पेमेंट करना होगा। इसकी ऑन रोड कीमत है नौ लाख उनसत्तर हज़ार दो सौ रुपये। ऑन रोड कीमत का अस्सी परसेंट से लेकर नब्बे परसेंट तक लोन करवा सकते हैं। अगर आपके पास सामान्य डॉक्यूमेंट हैं फिर भी आप अस्सी से लेकर पचासी परसेंट तक फंडिंग करवा सकते हैं। अगर आपके पास अच्छा खासा इनकम प्रूफ है, आईटीआर वगैरह आप मेंटेन करते हैं, बिजनेस है, तो फिर आप ऑन रोड कीमत का नब्बे प्रतिशत भी लोन करवा सकते हैं। अगर हम पचासी परसेंट ही लोन करवाते हैं तो भी एक शोरूम कीमत का लगभग सौ प्रतिशत लोन बैठता है। तो हमारे फ्रेंड के पास सामान्य डॉक्यूमेंट थे और दिवाली पे जब गाड़ी ली तो उन्होंने एक शोरूम कीमत का पूरा सौ प्रतिशत लोन उन्हें मिला है। ऑन रोड कीमत नौ गुण सत्तर दो सौ, इसमें से अगर आप लोन अमाउंट घटाते हैं आठ लाख बत्तीस हज़ार रुपये का, तो डाउन पेमेंट बचता है एक लाख सैंतीस हज़ार दो सौ रुपये, यानी आप एक लाख सैंतीस हज़ार दो सौ रुपये में ये पिकअप घर ले जा सकते हैं। उसके बाद आपको पेमेंट ई एम आई में पे करना है। इसके एक सैंतीस के अलावा आपको दस से बारह हज़ार रुपये फाइल चार्ज, लोन सुरक्षा बीमा के वगैरह लगते हैं। तो कुल मिलाकर आप एक अड़तालीस डेढ़ लाख तक में गाड़ी घर ले जा सकते हैं। अगर हम ईएमआई की बात करें तो अगर आप पाँच साल के लिए लोन करवाते हैं तो आपको सत्रह हज़ार छः सौ अठहत्तर रुपये की साठ ई एम आई आएगी और इसमें ब्याज देना होगा दो लाख अट्ठाईस हज़ार छः सौ अस्सी रुपये। यानी अगर आप आठ लाख बत्तीस हज़ार रुपये लेते हैं पाँच साल के लिए तो आपको मात्र दो लाख अट्ठाईस हज़ार छः सौ अस्सी रुपये का ही इंटरेस्ट पे करना होगा। इसमें जो इंटरेस्ट रेट लग रही है वो लगभग दस परसेंट की दर से लग रही है, जो कि रिड्यूसिंग है। अगर आप थोड़ी ई एम आई छोटी बनवाना चाहते हैं तो फिर आप छः साल के लिए भी लोन करवा सकते हैं। इसमें आपको पंद्रह हज़ार चार सौ तेरह रुपये की बेहतर ई एम आई आएंगी, यानी छः साल के लिए, और इसमें आपको थोड़ा इंटरेस्ट ज़्यादा देना होगा एक साल का, तो इसमें आपको दो लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ छत्तीस रुपये का इंटरेस्ट पे करना होगा। चलिए अब देखते हैं फाइनेंस करवाने के लिए कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है। एप्लीकेंट, जिसके नाम से आपको गाड़ी खरीदनी है, उसके Aadhaar card, PAN card, driving licence, चार चेक, बैंक पासबुक की फोटोकॉपी, दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ और घर का इलेक्ट्रिसिटी का बिल चाहिए। इलेक्ट्रिसिटी बिल अगर एप्लीकेंट के नाम से है तो ठीक है, अन्यथा पिताजी, माताजी, दादाजी किसी के भी नाम से हो वो आप लगा सकते हैं। इसके अलावा आपको कोई भी एक इनकम प्रूफ देना होगा अगर आपके पास है। अगर आपके पास नहीं है तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि ये जो पिकअप है कॉमर्शियल वाहन में आती है तो ये भी एक इनकम प्रूफ ही है, इससे ही आप कमा के ई एम आई पे कर सकते हैं। अगर आपके पास है तो इसमें आपको लोन ज़्यादा मिल जाएगा, आपको इंटरेस्ट में थोड़ा फ़ायदा होगा, इंटरेस्ट कम लगेगा। अगर आपके पास नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपके पास है तो आप I T R file दे सकते हैं, एनी शॉप रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट या G S T registration certificate दे सकते हैं, खेत की जमाबंदी है तो वो दे सकते हैं। कोई भी आपके पास दुकान है या फिर वर्कशॉप है तो उसकी आप फोटोग्राफ लगाकर भी लोन करवा सकते हैं। को एप्लीकेंट यानी घर में से किसी भी एक सदस्य को डील में लेना। अगर आपकी उम्र थोड़ी कम है या फिर आपका थोड़ा सिबिल में कुछ मिसमैच है तो फिर आपको घर में से किसी को भी एक को एप्लीकेंट लेना होगा। आपके पिताजी, माताजी, वाइफ, भाई किसी को भी ले सकते हैं। तो उसके जो है आधार कार्ड, पैन कार्ड और एक फोटोग्राफ की ज़रूरत होगी। कई कंपनी ऐसी होती हैं जो गारंटर बेस पे लोन करती हैं, तो अगर आपको गारंटर की ज़रूरत होती है तो उसमें आप आधार कार्ड, पैन कार्ड, एक फ़ोटो और व्हीकल जो भी गाड़ी है उसकी आरसी की फोटोकॉपी लगाकर भी आप गारंटर दे सकते हैं। तो कुल मिलाकर ये सामान्य से डॉक्यूमेंट्स की आपको ज़रूरत होगी और आप डेढ़ लाख रुपए में गाड़ी घर ले जा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा और अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।